राजस्थान के सियासी घटनाक्रम में लंबी रार के बाद एक मोड़ आया है। राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने अशोक गहलोत सरकार के विधानसभा सत्र बुलाने के प्रस्ताव को मान लिया है। गहलोत सरकार ने राज्यपाल को चौथी बार के प्रस्ताव में 14 अगस्त से विधानसभा सत्र बुलाने की मांग की थी। इससे पहले सत्र बुलाने को लेकर अशोक गहलोत कैबिनेट की एक बैठक हुई। बैठक में 14 अगस्त से विधानसभा सत्र बुलाने के लिए प्रस्ताव पास किया गया, जिसके बाद प्रस्ताव को राज्यपाल कलराज मिश्र के पास भेजा गया, जो राज्यपाल ने स्वीकार कर लिया है। बता दें कि राजभवन की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि राज्यपाल कलराज मिश्र ने राजस्थान विधानसभा के सत्र को 14 अगस्त से शुरू करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। साथ ही राज्यपाल ने विधानसभा सत्र के दौरान कोरोना वायरस से बचाव के लिए सभी जरूरी प्रबंध करने के निर्देश अशोक गहलोत सरकार को मौखिक रूप से दे दिए हैं। गौरतलब है कि राजस्थान में विधानसभा सत्र बुलाए जाने को लेकर बीते कई दिनों से राज्यपाल और सीएम अशोक गहलोत में तनातनी जारी थी। सीएम गहलोत जहां लगातार विधानसभा सत्र बुलाने पर अड़े थे, तो वहीं राज्यपाल कलराज मिश्र कई कारण बताते हुए सरकार के प्रस्ताव को अस्वीकार कर रहे थे। यहां तक कि गहलोत गुट के विधायकों ने तो राजभवन में धरना भी दिया था। इसके अलावा सीएम गहलोत ने कई मौकों पर राज्यपाल पर निशाने साधते हुए उन पर केंद्र सरकार के दबाव में होने के आरोप भी लगाए थे।
सौ फीसदी प्लेसमेंट के साथ हम देंगे आपको मौका। Live 24 media institute. Admission open. Registration के लिए कॉल करें nine five six zero four six four one seven zero. Nine five six zero four six four one seven zero.